हेलो दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पीयू किचन में। आज मैं बनाना बताऊंगी moong dal ke pakode. आप अपने घर पे कैसे बना सकते हैं और बहुत ही ये क्रिस्पी बनते हैं। तो चलते हैं इसको बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैं मूंग दाल को एक घंटे पहले भिगा दी थी। अब इसको मैं दो से तीन पानी धुल लूँगी दाल को। तो यहाँ पर मैं दाल को दो से तीन पानी धुल ली हूँ। अब इसको मैं मिक्सी ग्राइंडिंग जार में डालूँगी ग्राइंड करने के लिए। तो यहाँ पर मैं सारी दाल को डाल दी हूँ जार में। अब इसमें चार से पाँच लहसुन की कलियाँ, तीन हरी मिर्च और एक इंच अदरक का टुकड़ा डाल दी हूँ। अब इन सभी चीज़ों को मैं पीस लूँगी। तो आप देख सकते हैं इसको मैं ग्राइंड कर ली हूँ। तो इसको मैं एक कटोरे में निकालूंगी। तो यहाँ पर सारे पेस्ट को मैं कटोरे में निकाल ली हूँ। अब इसमें मैं थोड़ा कलर के लिए आधा चम्मच हल्दी पाउडर और आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और एक चम्मच धनिया पाउडर और आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर और आधा चम्मच जीरा पाउडर और आधा चम्मच गरम मसाला। अब इसमें मैं एक मीडियम साइज़ के प्याज को बारीक कट कर ली थी, उसको डाल दी हूँ इसमें मैं, और स्वाद के अकॉर्डिंग नमक डाल दी हूँ और बारीक कटी हुई हरी धनिया डाल दी हूँ इसमें मैं। अब इन सभी चीज़ों को हाथों से मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी और फेंट लूँगी। तो ये अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसके मैं छोटे-छोटे पकौड़े बनाऊंगी। तो यहाँ पर मैं इतने साइज़ के पकौड़े बनाऊंगी। तो तेल को मैं पहले गर्म होने के लिए रख दी थी, तेल गर्म हो गया। अब इसमें मैं पकौड़े डालूंगी। तो हमें इसको मीडियम फ्लेम पे फ्राई करना है पकौड़ों को और गोल्डन ब्राउन होने तक इसको फ्राई करते रहना है। तो आप इसको कभी भी बना के खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगता है ये पकौड़े। सुबह चाय के साथ नाश्ते में बना सकते हैं। अगर आपको हल्की फुल्की भूख हो तभी आप इस नाश्ते को बना सकते हैं। तो आप देख सकते हैं ये फ्राई हो गए हैं। अब इसको मैं एक प्लेट में निकालूंगी। तो आप देख सकते हैं कितना क्रिस्पी ये पकौड़े बनके तैयार हैं। और आप भी इस तरह से moong dal ke pakode बना सकते हैं। और हमारी वीडियो आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।